B और D के बीच में आता है C, याने की Birth और Death के बीच में आती है Choice. Birth और Death के बीच में आप क्या करते हैं? ये Completely आपकी Choice है. नमस्ते दोस्तों मेरे नाम है RJ कार्तिक, आपका स्वागत है, मेरी नई सिरीज, Learning सिरीज, सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे में? आज में उस खिलाडी की बात करने जा रहा हूँ जो 1991 में टीम इंडिया में पहली बार आया. उसके बाद उसे डॉप कर दिया गया, चार सालों का इंतजार करना पड़ा, 1996 में फिर से उसे मौका मिला. जब वो खेलने लगा तो इतना कमाल खेला, कि उसके बाद उसने वापस नहीं देखा. टीम इंडिया में जब कैप्टेंसी की दिक्कत आ गई, जब बहुत बड़ा फिक्सिंग स्कैंडल सामने आया, तो नए कप्तान की तलाश थी और इस खिलाडी को चुना गया. इसने 2003 में टीम इंडिया को वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुँचा दिया. सब क और आज वो भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का प्रिजिडेंट है. मैं बात कर रहा हूँ, बंगाल टाइगर, महराजा, दादा, यानि की सौरव गांगुली की. सौरव चंडिदास गांगुली की लाइफ से वो पाँच बाते क्या हैं, जो आप और हम सीख सकते हैं, आ इंदुस्तान में खेली जा रही थी, कोलकाता में मैच था, इडन गार्डन्स में, जो की दादा का अपना होम ग्राउंड है, जहां की कंडिशन्स, जहां का पिज, जहां का मैदान, हर चीज से दादा वाकिफ थे. सेलेक्शन कमिटी की मीटिंग हो रही थी, दादा उस वक कप्तान थे, और उस मीटिंग में, दादा ने कहा कि मुझे खिलाडी चाहिए, जिसका नाम हर बजन सिंग है, मैं उसकी ताकत को जानता हूँ, मुझे वो खिलाडी अपनी टीम में चाहिए, जो सेलेक्टर्स थे, वो हर बजन सिंग से भज्जी से उतने इंप्रेस्ड नही दादा ने बोला, मुझे हर बजन चाहिए, जब तक हर बजन टीम में नहीं आ जाता, मैं ये रूम छोड़ करके, मीटिंग छोड़ करके नहीं जाओंगा, दादा अपनी बात पर अड़ गए, और फाइनली सेलेक्टर्स को गिव अप करना पड़ा कि ठीक है भईया, आप लगातार तीन विकेट्स लिए, उस पारी में उन्होंने साथ विकेट्स लिए, और उसके अगली पारी में छे विकेट्स लिए, यानि की मैच में तेरह विकेट्स लिए, मैन ओफ दे मैच बने और उसके बाद में हर बजन सिंग स्टार बन गए, उस मैच से ही दादा ने कि दादागिरी हमेशा के लिए चलने वाली है और दादागिरी का मतलब है अपनी टीम के लिए हमेशा खड़े रहना Learning No.2 सीखने वाली सबसे बड़ी बात सौरो गांगुली से यह है कि लाइफ में कभी अपनी इंसल्ट को मत भूलिएगा अगर आपकी कोई इंसल्ट करता है आपका कोई अपमान करता है उसे याद रखिए और टाइम आने पर सही समय आने पर अपनी सक्सेस से अपने काम से उसे जवाब दीजिए सौरो गांगुली की यह तस्वीर आपको याद होगी जब नेटवेस्ट ट्रोफी का फैनल था लॉड्स में जो की क्रिकेट का मक्का का जाता है वहाँ सौरो गांगुली ने बालकनी में टी-शर्ट उतार दी थी टीम इंडिया मैच जीत चुकी थी दादा जो हैं जश्न मना रहे थे मैं जब गया था लॉड्स के मैदान में घुमने के लिए वहाँ जो गाइड थे औरोंने मुझे कहा कि आप इस वक्त सौरो गांगुली बालकनी में खड़े वे एंड्रियू फ्लिन्टॉफ ने टी-शर्ट उतारी थी और मैदान का चक्कर काटा था उस घटना को सौरो गांगुली ने याद रखा और जब मौका मिला जब टीम इंडिया ने इंग्लेंड को उनके घर में हराया लॉड्स में हराया नेट वेस्ट टोफी में हराया तो सौरो गांगुली ने टी-शर्ट उतारी और बता दिया कि बॉस टीम इंडिया यहां हमेशा हमेशा के लिए रहने आईए धाग जमाने के लिए आईए लॉड्स का मैदान वो है आला कि काफी क्रिटिसाइज भी क्या लोगोंने कि यह वो मैदान है जहां जेंटलमें क्रिकिट जो है उसको और बढ़ावा दिया जाता है सौरो गांगुली कह करना किया यह सही था बहुत सारे बात हुई बहुत सारे सवाल उठे लेकिन मुझे लगता है कि दादा ने दुनिया को बता दिया कि हम डरने वाले नहीं हैं। मुझे लगता है कि मेरी लाइफ में मैंने इस बात से काफी कुछ सीखा है। ये लाइफ में कम बैक करना बाउंस बैक करना बहुत जरूरी है। टीम इंडिया में एक नई एनरजी लेकर के आए, नए नए खिलाडियों को मौका दिया। यूराज सिंग, मोहमब कैफ, विरेंदर सहवाग, हरभजन सिंग, जहीर खान, आशीश नहरा। बहुत सारे नए खिलाडी लेकर के आए। एक नए टीम इंडिया बना दी। वो ग्र सौरो गांगुली कहते हैं कि उनके फादर रोजाना सुबह अख़बार देखते थे, टीम इंडिया जीत रही थी और जहां टीम इंडिया जीती थी तो उनके फादर कहते थे कि बिटा देखो अब तो तुमारे लिए और मुश्किल हो गया, तुम कभी कमबैक कर पाओगे क दादा ने का पापा मैं समझ सकता हूँ कि आपका मेरे लिए कितना प्यारे लेकिन इंडिया जीत रही जीतने दो, मेरे लिए भी कभी न कभी जगे बनेगी, आप बस पॉजिटिव रहूँ सौरो गांगुली ने रंड जी मैचिस खेले, फर्स क्लास क्रिकेट उन्हें खेलना पड़ा, इतने बड़े कप्तान को वापस से वो जीरो से शुरुआत करनी पड़ी, लेकिन उसके बाद में जब उन्हें कमबैक किया, तो वो कहते हैं कि सचिन टेंडूलकर, जो कि हमेश और ने शान से विदाए ली, ये कमबैक करना कितना important है, आप सौरो गांगुली से सीख सकते हैं, एक वो advertisement आपको याद होगा जिसमें दादा कहते हैं कि मैं सौरो गांगुली, आप मुझे भूले तो नहीं, कितना emotional moment था, ये खिलाडी जो भारत का कप्तान राओ, उसे टीम से बाहर कर दिया गया, आप वापस आता है, और दुनिया को दिखाता है कि मेरे अंदर ताकत है, मैं वापसी कर सकता हूँ, अगर कभी आपको life नीचे गिरा दे, आपको लेगे कि सब कुछ खतम हो गया है, तो सौरो गांगुली की life की तरफ एक बार देखेगा, आप समझ जाएंगे कि bounce back करना कितना important होता है, आज सौरो गांगुली BCCI के president है, learning number 4, हालात बदलने से पहले, माहौल को बदलना होगा, सौरो गांगुली जब भारत के कप्तान बने, तो ये वो दौर था जब fixing के आरोप लगे हुए थे, टीम के कुछ खिलाडियों पर, एक तरीके स लोगों के अंदर भी निराशा थी कि क्या टीम है, कुछ लोग पैसा लेके खिल रहे हैं, बहुत सारी बाते हो रही थी, इस सब के बीच में एक नया कप्तान चाहिए था, सौरो गांगुली को बड़ी जिम्मेदारी दी गई, सौरो गांगुली जब टीम के captain बने तो उन् लोग हमेशा defensive mode में रहते थे, सौरो गांगुली ने अपनी टीम को सिखाया कि हमें dominate करना है, हम जीते या हारें, खेलें किस तरीके से ये हमें decide करना है, तो हमारा खेल हमेशा शांदार होना चाहिए, 1983 में जब team इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था उसके बाद में, हम कभी भी final तक नहीं पहुँचे थे, 2003 के वर्ल्ड कप के final में पहुँचना मुझे लगता है कि बहुत बड़ी बात थी, वो एक वर्ल्ड कप जीतने जैसा था, क्योंकि नई team, नया कप्तान और ये सारे लोग जो हैं पहुँच जाते हैं, आस्ट्रिलिया का सामना करने के लिए, हाला कि हम वो मैच नहीं जीत पाए, अगर वो जीत जाते हैं तो इतिहास और शांदार हो जाता, लेकिन team इंडिया को वर्ल्ड कप के final तक पहुँचाने का credit जो है, वो सौरोग गांगुली को जाता है, टीम इंडिया में एक नई energy, एक नई जान फूंकने का credit है, वो credit जात है, तो सबसे important बात है कि अगर आप हालात बदलना चाहते हैं, तो सबसे पहले जो माहौल है, उसको बदलना शुरू कीजिए, अगर आपनी life में कुछ बड़ा achieve करना चाहते हैं, तो जो process है, उसको दुरूस्त कीजिए, ठीक कीजिए, और जाते हाते learning number 5, failure हमेशा teacher की तरह ह गया, तो हर किसी की निगाह मेरी तरफ थी कि आप सवरो गांगुली क्या करेगा, सवरो गांगुली ने फिर से रंडजी खिली, फिर से अपने आपको साबित किया, team इंडिया में जगे बनाई, और जब जगे बनाई तो शांदार खिले, और शांदार खिलके, बता भी आ वॉस की मैं कहीं जाने वाला नहीं था, मैं इधर ही था, बस मेरी लाइफ में एक बुलते ना की लो फेज आ गया था सौरोगाउली ने अपनी बुक में भी लिखाए कि फेलियर का आना भी जरूरी है, क्योंकि फेलियर जो होता है, वो सबसे अच्छा टीचर होता है सौरोगाउली कहते हैं, कि जब ऐसा समय आए कि आपकी लाइफ में लो फेज है, आप बुरा फील करने है, बुरा हो रहा है तो काच के सामने जाकर के खड़े हो जाईए, और शीशे के सामने खड़े होकर के कहिए, कि हाँ मैं कल हार गया था, लेकिन मैं कल जीतूंगा, मेरा टाइम भी आएगा तो कहने का मतलब यह है कि हारोगे नहीं तो सीखोगे कैसे और सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे Stuart Broad तो आपको यादी होंगे जिनकी 6 गेंदों पर 6 छक्के लगाए थे योवराथ सिंग ने T20 World Cup में Stuart Broad के लिए करियर की शुरुआत कुछ खास नहीं रही थी तो करियर की शुरुआत में ही सौरोग अंगली को गेंद फेंक रहे थे मैच हो रहा था इंगलेंड में इंगलेंड वोसेज इंडिया सौरोग अंगली सच इंटेनल कर ओपन कर रहे थे Stuart Broad ने जब बॉल फेंकी तो उसके बाद दादा को कुछ कह दिया दादा भी पलट करके आया और उन्होंने भी कुछ कह दिया तो जब ये वाकिया हुआ उस वक्त सौनिल गाउसकर साब भर्शा भोगले साब जो एक कॉमेंटरी कर रहे थे सौनिल गाउसकर साब ने बुला कि शायद दादा ने जवाब देते हो बुला है कि स्टुवर्ट जब तुम अपनी नापीज में थे मैं तब से क्रिकेट खेल रहा हूँ उसके बाद में जब अगला और फेंकने के लिए स्टुवर्ट ब्रॉड आये तो जैसे नोंने बॉल फेंकी उनके सर के उपर से सौरो गाउली ने शानदार चक्का जड़ दिया अपने लंबे-लंबे चक्कों की वज़ए से दादा हमेशा मशूर रहे एक छोटा सा वाकिया मुझे आदाता है जब वो बंगल क्रिकेट असोसियेशन के प्रेजिडेंट थे तो रवी शास्त्री ने उनसे पूछा कि यहाँ पर कोई सौरो गाउली स्टैंड क्यों नहीं बनवाया मैदान में इडन गार्डन्स में तो स्वरो गाउली ने कहा कि रवी यह पूरा इडन गार्डन ही में रहा है यहाँ एक अलग से स्टैंड बनाने की ज़रूत नहीं है अपने आटिट्यूट की वज़ए से अपने कमबैक की वज़ए से अपने cricket की वज़े से अपनी leadership की वज़े से दादा हमेशा हमेशा के लिए हम सब के लिए एक learning lesson है जिन से हमें काफी कुछ सीखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए आप देख रहे थे मेरी नई learning series सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे देखिए मेरे साथ हर सोमवार सुबे साड़े नौ बजए एक नहीं कहानी और जाते आते वही कहूंगा जो हमेशा कहता हूं कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा